आइए चर्चा करते हैं कंटेम्प्रेरी टाइम्स पर आजकल क्या हो रहा है। <clears throat> देखिए, इधर रिसेंट टाइम्स में मनुष्य जाति के लिए संकेत बहुत अच्छे नहीं रहे हैं। हम कोरोना से तो इस समय जूझ ही रहे हैं, लेकिन हमारे को थोड़ा सा पहले समझ लेना चाहिए था कि संकेत अच्छे नहीं आ रहे हैं। किसी भी चीज़ को करने से पहले प्रकृति हमें संकेत दे देती है। कई बार आपने भी ये महसूस किया होगा कि कोई कार्य होने वाला होता है, उससे पहले आपको लगता है यार कुछ गड़बड़ है, कुछ कमी है, कुछ घबराहट सी होने लगती है, कुछ गलत होने वाला है, कुछ मुझे डर लग रहा है। ये नेचुरल सी टेंडेंसी है, नेचर आपको पहले ही तैयार कर देती है किसी किसी संभावना के लिए या किसी समस्या के लिए या किसी <clears throat> अनहोनी घटना के लिए। नेचर का ये स्वभाव है, क्योंकि किसी भी प्राणी पर एकदम से कोई चीज़ नहीं टूट के आती है, उसके लिए पहले एक पटकथा बुनी जाती है, ठीक है। उस पटा पटकथा के अनुसार ही मनुष्य को कोई समस्या आती है, क्योंकि प्रकृति एकदम से किसी को लाके ऐसे नहीं पटकती है, वो धीरे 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 करके वो पहले आपको तैयार करती है मानसिक रूप से, ताकि आप उस समस्या को झेल लें। ये परमेश्वर की दयालु, परमेश्वर दयालु है हम कह सकते हैं, या प्रकृति की दयालुता कह सकते हैं कि वो मनुष्य को पहले कोई चीज़ के बारे में पहले से थोड़ा सा आगाह या हिंट कर देती है। लेकिन हम मनुष्य उसे समझ नहीं पाते हैं, क्योंकि हमारे पास थोड़ी सी समझ की कमी है, या हम अपना ज़्यादा ही दिमाग लगा देते हैं, या हमारे पास थोड़ा सा कॉमन सेंस कम है, ठीक है, या फिर हम अपने ही दिमाग पर विश्वास करते हैं, ये हमारी अपनी कमी है। जहाँ तक आप इसको समझेंगे, इसको थोड़ा सा समझिएगा। देखिए, जंगलों में पहले आग लगी, ऑस्ट्रेलिया में आग लगी, कैलिफोर्निया में आग लगी, <clears throat> भूकंप के झटके और तमाम चीज़ें होती रही हैं, ठीक है। सुनामी आ रही है। इस रिसेंट टाइम्स में अजीबो गरीब किस्म की घटनाएँ मौसम में हो रही हैं। कभी भी बारिश आ जाती है, कभी भी तूफान आ जाता है। आप देख रहे हैं अप्रैल में कितना ठंडा मौसम है, मुझे लगता है ये इतिहास का सबसे ठंडा अप्रैल का मौसम होगा, इतना ठंडा तो कभी नहीं हुआ, और पानी और बारिश अलग से गिर ही रही है। फिर <clears throat> इसके बाद ये घटना हुई, अब कोरोना तो हमारे साथ चल ही रहा है लगातार, ठीक है। तो ये सब सिग्नल्स क्या है कि ये सब बता रहे हैं कि मनुष्य जाति के लिए बहुत अच्छे समय नहीं चल रहे हैं। खैर, हो सकता है, वैसे आप मतलब मेरी बात को अदरवाइज़ मत लीजिएगा, हो सकता है कि कोई और समस्याएं भी हमारे सामने आ सकती हैं, जैसे भूकंप के झटके आ रहे हैं, हो सकता है कोई तेज़ झटका आ जाए या कुछ आ जाए, कुछ ऐसा हो सकता है, ठीक है, या कोई दूसरी समस्या हमारे सामने खड़ी हो सकती है। लेकिन मैं आपको बताऊँ, इन सब के पीछे <clears throat> एक बहुत ही बढ़िया भविष्य छिपा हुआ है। मैं आपको सच कहता हूँ और ये मेरा पूरा विश्वास है कि आप थोड़े समय बाद आप देखेंगे कि इस पृथ्वी का स्वर्णिम काल प्रारंभ हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया समय अवेट कर रहा है और ये सब एक बार ये पूरा काल ख़त्म होने दीजिए, थोड़े समय की बात और है, बस ज़्यादा नहीं है। मुझे नहीं लगता कि <clears throat> दो तीन, एक दो साल और है, बस ये बुरा काल, उसके बाद आपके लिए एक अच्छा काल शुरू हो जाएगा। शायद ये मनुष्य जो बहुत ही अधिक भौतिकतावादी हो गया था या बहुत अधिक धन की चाहत रखने वाला हो गया था, उसके लिए थोड़ा बहुत सबक दिया गया, उसे थोड़ा सा ब्रेक लगाया गया कि हाँ भाई कुछ और भी है जीवन में, आप थोड़ा सा देखिए, थोड़ा सा समझिए, ज़रा इतनी जल्दी मत करिए कि सब कुछ आप ही हैं। अभी आप देख रहे हैं दो, अभी अभी दो लेटेस्ट खबरें आई, इरफान खान जी की मृत्यु हो गई है, ऋषि कपूर, सब धीरे धीरे करके क्या कोई भी हो, <clears throat> कितना भी अमीर हो चाहे गरीब हो, धीरे धीरे करके सब मृत्यु के ग्रास होते जा रहे हैं।
ठीक है, बीमारियाँ हमें खा रही हैं। तो इससे बेहतर ये है कि हम इनका इलाज सोचें, बनस्पत इसके कि हम अपने में ही मतलब डूबे रहें, पैसा ये वो, अपनी एक रोबोट जैसी ज़िंदगी, इसको थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात है। लेकिन मैं फिर भी ये कहूँगा कि आप बिल्कुल परेशान मत होइए इन, इन टाइम से और बिल्कुल भी घबराइए मत, आप बिल्कुल भी मत घबराइए। मैं बता रहा हूँ, एक बहुत ही सुनहरा भविष्य बहुत ही जल्दी आपके सामने होगा और आप उस भविष्य का भरपूर आनंद लेंगे और आप जानेंगे कि असली जीवन का आनंद क्या है और आनंद असली में क्या होता है। ये आने वाला समय बहुत ही सुनहरा है, इसलिए बस इस समय को थोड़ा सा धैर्य के साथ आप जिए और आप आगे देखेंगे बहुत अच्छा समय है। धन्यवाद।